तो देखो नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पर आज एक ऐसा शो आया है जिसे कई सारे लोग कॉमेडी के लिए देखेंगे और आसानी से भूल भी जाएंगे, पर मैं कहूँगा ये शो कॉमेडी के जरिए कुछ ऐसा बताने की कोशिश करता है जिसे आपको एक बार रुककर सोचना चाहिए। Beef ये एक कॉमेडी ड्रामा शो है जिसके टोटल 10 एपिसोड है। हर एक एपिसोड की लेंथ 30 से 40 मिनट के बीच है, यानी आपको इसे देखने के लिए एक ठीक ठाक सा टाइम तो देना ही होगा, जो कि अब देना कितना सही है कितना नहीं, चलिए जान लेते हैं। तो ये कहानी है डैनी और एमी की, जो कि एक रोड रेज इंसिडेंट के बाद एक दूसरे के जानी दुश्मन बन जाते हैं, जिनका गुस्सा और बदला लेने की भूख उन्हें कहाँ तक ले जाती है, क्या कुछ कराती है, वो जानने के लिए आपको देखना होगा इस पूरी की पूरी सीरीज को, जिसकी कहानी भले से नई या फिर बड़ी ना हो, पर जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि प्रेजेंटेशन एक ऐसी चीज़ है जो कि एक नॉर्मल सी कहानी को भी ग्रेट बना सकती है। और इस सीरीज के साथ भी कुछ ऐसा था जो कि इंटरेस्टिंग थी, इंगेजिंग थी। आप हर एक एपिसोड को बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो, जो कि एक तरह से यही बताने की कोशिश करती है कि इंसान गुस्से और ईगो में क्या कुछ कर सकता है, कहीं का गुस्सा कहीं निकाल देता है, क्योंकि हमारे जो दोनों मेन लीड कैरेक्टर्स हैं उनकी अपनी लाइफ है, कई सारी प्रॉब्लम्स हैं जिन्हें वो फेस कर रहे हैं, जिनसे तो वो परेशान है ही, पर इस रोड रेज इंसिडेंट के बाद वो एक अलग ही जर्नी पर निकल जाते हैं जो कि है बदला लेने की। जो सभी चीज़ें ये शो दिखाता है कॉमेडी के जरिए, जिसमें आपको कई सारी सिचुएशंस और कैरेक्टर्स जो कुछ भी करते हैं उसी के जरिए कॉमेडी देखने मिलेगी, या फिर कह सकते हैं डार्क कॉमेडी, जो कि कुछ जगहों पर अच्छी थी पर कुछ जगहों पर बिल्कुल भी नहीं। और शो का वीक पॉइंट यही है, क्योंकि इसके अलावा कहानी की प्रेजेंटेशन अच्छी थी, ट्विस्ट एंड टर्न्स इंटरेस्टिंग थे, जो कि आपको स्टार्ट टू एंड तक सीरीज से बांध रखेंगे और कहीं ना कहीं अनप्रिडिक्टेबल थे। बाकी डायरेक्शन भी अच्छा था, बीजीएम भी अच्छा था। और अगर मैं बात करूँ परफॉर्मेंस की, तो I think इस सीरीज का बेस्ट पार्ट है, क्योंकि Steven yeun, Ali Wong दोनों की परफॉर्मेंस एक नंबर थी, जिनके कैरेक्टर्स की डेवलपमेंट थ्रू आउट this series होती रहती है। वहीं अदर कैरेक्टर्स को भी ये सीरीज वेस्ट नहीं करती, उन्हें लेकर भी आपको काफी कुछ देखने मिल जाएगा। कह सकते हैं कि उन्हें लेकर भी प्रेजेंटेशन अच्छी थी। वही शो रिलेटेबल था, इसलिए शो से कनेक्ट होने में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। पर वहीं अगर मैं जाते जाते बात करूँ एक और वीक पॉइंट की, तो वो है शो की लेंथ, जो कि आपको कई सारी जगहों पर फील होगी, पर बाकी टाइम आप इस शो को एंजॉय ही करोगे। तो ओवरऑल मेरी नजर में Beef एक काफी जबरदस्त शो है, या फिर कह सकते हैं मस्ट वॉच, जिसे आपको एक बार चेकआउट डेफिनेटली करना चाहिए, जिसे मैं दूंगा 4 स्टार्स। बाकी अगर आपने शो देख लिया तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको शो कैसा लगा, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।